नमस्कार दोस्तों, साउथ अफ्रीका वुमेन और न्यूजीलैंड वुमेन के बीच जो t20i world cup 2024 का फाइनल खेला जाएगा वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। हर एक सेक्शन के बारे में बात करेंगे, किस सेक्शन से कितने प्लेयर्स लेना चाहिए। दोनों ही बहुत तगड़ी टीम नजर आ रही है। इनफैक्ट अगर आप साउथ अफ्रीका की बात करें तो भाई उन्होंने सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को हराया। 2009 से आज तक जितने भी t20i world cup के फाइनल हुए उनमें हर बार ऑस्ट्रेलिया देखने को मिला है, लेकिन पहली बार है कि ऑस्ट्रेलिया नहीं पहुंच रहा है 2009 के बाद। आज के मैच में कौन सी टीम स्ट्रांग है, किस टीम के जीतने के ज़्यादा चांसेस है, उसके साथ ही साथ हमें कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करना चाहिए और कौन सा डिफरेंट प्लेयर जिसको कम लोग ट्राई कर रहे हैं वो आज आपके लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है। सब कुछ हम एक ही वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को आप स्किप मत करना। कुछ हेल्पफुल अगर लग रहा है आपको, कुछ सीखने को मिल रहा है तो वीडियो पे एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाकी कमेंट्स में जरूर लिखना आप किस टीम का सपोर्ट कर रहे हो और कौन सी टीम को जीतना चाहिए। मैं पर्सनली अगर आपको बताऊं तो यार मेरा मानना है साउथ अफ्रीका को जीतना चाहिए, क्योंकि आपने जब ऑस्ट्रेलिया वुमेन को हराया है, क्योंकि इंडिया तो हरा नहीं पाई ऑस्ट्रेलिया को, करीब जरूर गए थे लेकिन हम हरा नहीं पाए थे, लेकिन जस्ट जिस दिन आपने ऑस्ट्रेलिया को हराया वही आप ऑलमोस्ट उसी दिन फाइनल जीत गए थे। हालांकि न्यूजीलैंड भी ऐसी नहीं है कि वीक टीम है, लेकिन मुझे लग रहा है साउथ अफ्रीका की चांसेस ज़्यादा हैं और मैं साउथ अफ्रीका को फेवर कर रहा हूँ। बाकी आप किस टीम को सपोर्ट करो कमेंट्स में जरूर लिखना। बाकी टेलीग्राम पे आ जाओगे तो फाइनल टीम अपडेट के साथ आपको यहाँ पे मिलेगी। और आज के मैच में एक बार फिर से कंडीशन के अकॉर्डिंग मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे। इनफैक्ट कुछ डिफरेंट प्लेयर हैं जिनको लोग ड्रॉप कर रहे हैं, वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे अपनी फाइनल टीम के अंदर दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। इसके अलावा यार बहुत सारे मैचेस आ रहे हैं, डब्ल्यू बी बी एल भी आ रहा है, women matches में आप रिकॉर्ड देख ही रहे हैं। बिग बैश लीग में भी लगातार हमने अच्छा किया था पिछले साल भी, जो वुमेन बिग बैश लीग थी। साथ ही साथ इंडिया और न्यूजीलैंड की t20i सीरीज़ भी है या ओडीआई सीरीज़ है, वो भी हम इसी चैनल के अंदर कवर करेंगे। चलिए पिच रिपोर्ट से शुरुआत करें तो दुबई के स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा। यहाँ की पिच आप देखें तो बैटिंग फ्रेंडली है। बाकी यार आज का मैच मैं समझ रहा हूँ टक्कर वाला होगा, मतलब दोनों ही टीम अच्छी है। ऐसा नहीं है कि साउथ अफ्रीका भाई ऑस्ट्रेलिया को ज़रूर उन्होंने हराया है, लेकिन आज का मैच एक मैच पर निर्भर है कि आप क्या कर सकते हैं आज के मैच में। तो मैं दोनों ही टीम को 50-50% चांसेस दे रहा हूँ, जो भी टीम जीते, कोई भी टीम जीत सकती है। बाकी थोड़ी ज़्यादा बेहतर अगर आप बैटिंग देखें तो साउथ अफ्रीका की है, बेहतर बॉलिंग अगर आप देखें तो बेहतर बॉलिंग न्यूजीलैंड की हो रही है, वो किसी एक बॉलर पे डिपेंड नहीं है। एवरेज फर्स्ट स्कोर 120 है और मुझे लग रहा है final match है तो प्रेशर जरूर होगा, 130 से 140 जा सकता है जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है। ठीक है, लास्ट मैच यहाँ पे देखो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका ने अपना पहला जो पिछला फर्स्ट सेमीफाइनल मैच था वो यही खेला था। ऑस्ट्रेलिया 134 बना पाई थी और साउथ अफ्रीका ने बहुत ईजिली चेस किया 17 ओवर्स के अंदर 5 विकेट पेसर से 1 विकेट स्पिनर। उसके पहले इंग्लैंड को हराया था वेस्ट इंडीज जब सेमीफाइनल में पहुंची थी, 142 चेस किए थे, 2 विकेट पेसर 7 विकेट स्पिनर। उसके पहले इंग्लैंड ने 110 बनाए थे और पाकिस्तान न्यूजीलैंड ने और पाकिस्तान उसे चेस नहीं कर पाया था। तीनों मैचेस देखो डिसेंट स्कोर दिख रहा है, बहुत ज़्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं। ठीक है, आज के मैच में भी कुछ ऐसी स्कोर कार्ड आपको देखने को मिलेगा। चलिए साउथ अफ्रीका की पॉसिबल 11 देखें तो ऑलमोस्ट इस तरीके की रहेगी। final match है, ऑब्वियस सी बात है, सेमीफाइनल भी आप सेम टीम से जीते हो और जो बाकी भी तगड़े मैचेस जीते हो, और सबसे बड़ी बात है कि जो आपने सामने वाली टीम मतलब ऑस्ट्रेलिया से मैच खेला था, वो भी सेम प्लेइंग इलेवन से जीता था, तो मुझे नहीं लग रहा कोई चेंजेस हो सकते हैं टीम में। बॉलिंग सेक्शन फटाफट से मैं कवर करूँ तो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर, सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर एक बार फिर से मैरिजान काप है। सेकंड बॉलर अगर आप लोगे एम लाबा, लगातार इन्होंने अच्छा किया। थर्ड इंपॉर्टेंट बॉलर खाका। तो ये तीन जो बॉलर है ये तो अपने चार चार ओवर्स कंप्लीट करेंगे। फोर्थ बॉलर इनके पास है ट्रायन, क्लोई ट्रायन, ये भी अपने ज़्यादातर तीन ओवर्स तो एटलीस्ट डालती है, अगर चार नहीं मिलते तो बाकी ज़्यादातर चार ही डालती है। दो ओवर्स डाल सकती है एंडी क्लर्क और दो ओवर्स के आसपास मिलेंगे सुनील उसको। तो ये छह बॉलिंग ऑप्शन टीम के पास है, जिसमें डक्सन भी एक विकल्प टीम के पास है, लेकिन बहुत कम टीम इस्तेमाल करती है। अब डेथ कौन करेगा? डेथ यहाँ से कर सकती है खाका के साथ एंडी क्लर्क और एक आध ओवर मैरिजान कप, ठीक है। लास्ट मैच में भी एंडी क्लर्क ने डेथ ओवर किए थे, अनफॉर्चुनेटली विकेटलेस रही थी। बॉल बैट से शुरुआत करें तो 36 का इनका एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ा यार, बहुत ही बढ़िया बैट्समैन है। और लगातार मैं आपसे कहता हूँ अगर बैटिंग सेक्शन से कोई कैप्टन वाइस कैप्टन का विकल्प होता है, वुमेन मैचेस में जनरली नहीं होते हैं, ऑलराउंडर ज़्यादा अच्छा विकल्प होते हैं, तो वो वॉलवार्ट है। एक ऐसी बैट्समैन है जैसे बैटिंग सेक्शन पे से भी कैप्टन या वाइस कैप्टन कुछ कर सकते हो। बाकी आज के मैच में बेहतर चॉइसेस हो रही है तो स्मॉल लीग हम नहीं कर रहे हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। टैजमैन बिट्स बत्तीस का इनका एवरेज है, रिसेंट फॉर्म इनका भी अच्छा है यार। वर्ल्ड कप मतलब ये दोनों ओपनर से अच्छा किया है, तभी साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप का फाइनल खेल रही है। बाकी आज के मैच में मेरी टीम के अंदर फिलहाल नहीं है यार ब्रिट्स, बाकी अगर मैं ट्राई कर पा रहा हूँ तो देखूंगा, मेरी टीम के अंदर तो मुश्किल ही है मैं ट्राई कर पाऊँ, ठीक है। एन आई के बॉश सत्ताईस का एवरेज, लास्ट मैच सेवेंटी फोर, बहुत तगड़ी इनिंग्स। उसके पहले ये बिल्कुल भी अच्छा कर नहीं रही थी। ये 52 वाली पारी मुझे याद नहीं आ रही है ये किस मैच के अंदर और की है। बाकी एन के बॉश का सीजन कुछ खास रहा नहीं है। फाइनल सेमीफाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट इतनी तगड़ी पारी खेली है कि आज बहुत सारे लोग ट्राई कर रहे हैं। आज भी मैं ट्राई नहीं कर पाऊंगा, मैं थोड़े ऑलराउंडर्स के साथ ही जाना चाह रहा हूँ। क्लोई ट्रायन बीस का इनका एवरेज है, अड़तीस विकेट्स निकाले, रिसेंट फॉर्म ज़्यादा कुछ खास इनका रिसेंट फॉर्म रहा नहीं है। बाकी मौका बहुत ज़्यादा मिलता है इसलिए हम टीम के अंदर रख रहे हैं, और बड़े मैच में कहीं ना कहीं न्यूजीलैंड की बैटिंग कोलैप्स हो सकती है तो ट्रायन के पास अच्छा मौका रहेगा। पिछले मैच में आप देखें तो ट्रायन के पास ठीक ठाक मौका था, लेकिन ज़्यादा बड़ा आ, कुछ ये कर नहीं पाए क्योंकि आखिरी आखिरी में बैटिंग आई थी। नेक्स्ट बात करें मैरिजान का, इक्कीस का इनका एवरेज है और अठासी विकेट्स, रिसेंट फॉर्म ठीक है, रिसेंट फॉर्म। बाकी यार मैरिजान का बहुत तगड़ी प्लेयर है और आज के मैच में भी कैप्टन वाइस कैप्टन का विकल्प भी है और इनफैक्ट कैप्टन का भी विकल्प है क्योंकि चार ओवर्स पूरे हैं और ज़्यादातर फर्स्ट बॉलिंग के अंदर दो तीन विकेट ले जाती है। तो फर्स्ट बॉल आ रही है कैप्टन कर सकते हो, सेकंड बॉल है तो वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं। एमी डक्सन नहीं है टीम के अंदर, सोनेल उसके साथ भी मैं नहीं जा रहा हूँ। दो ओवर्स जरूर मिलते हैं लेकिन बैटिंग की गारंटी नहीं होती कितनी कहाँ बैटिंग मिलेगी। वहीं अगर one down two down batting order होता तो हम फिर भी ट्राई कर सकते थे। एंडी क्लर्क भी मेरे पास नहीं है, आपको ट्राई करना है तो कर लो। मैंने ज़्यादातर मैचेस के अंदर ड्रॉप ही किया है क्योंकि पूरे चार ओवर्स नहीं दिख रहे हैं। अगर चार ओवर्स होते फर्स्ट बॉल आती तो हम रखते, लेकिन दो ओवर्स के बेस पे आपकी बैटिंग ऑर्डर भी पीछे और आप बैट्समैन होते हैं तगड़े हो भी नहीं, तो टीम में ट्राई करना थोड़ा मुश्किल होता है। जाफ्ता भी मेरे पास फिलहाल नहीं है, बाकी विकेट कीपिंग सेक्शन से ट्राई किया जा सकता है अगर फर्स्ट बॉलिंग इनकी टीम की है, क्योंकि वहाँ फिर न्यूजीलैंड थोड़े ज़्यादा विकेट्स खो सकता है। काका फिलहाल टीम के अंदर खाका को रखा जा सकता है यार, अच्छी बॉलर है, खाका को टीम के अंदर रख सकते हो, खासकर फर्स्ट बॉलिंग के अंदर। एम लावा मेरे पास दोनों कंडीशन में रहेगी और टूर्नामेंट के जो top three wicket taker bowler है उनमें एम लावा का भी नाम है। अब तो हमारे आगे निकल गई होंगी, एम लावा का उसमें नाम है और एक और कोई बॉलर है मुझे याद नहीं आ रहा, उसका भी नाम सदरलैंड का भी है थर्ड फोर्थ पे नाम। तो टॉप विकेट टेकर को आप जरूर रखना चाहेंगे। लास्ट मैच में भी मैंने रखा था, लोगों ने इनको ड्रॉप करके एंडी क्लर्क को रखा था क्योंकि वो डेथ डाल रही थी। बाकी यहाँ से मुझे नहीं लगता किसी को मौका मिलेगा। आगे बढ़े न्यूजीलैंड की पॉसिबल इलेवन देखें तो ऑलमोस्ट इस तरीके की रहेगी। आपने भी वेस्ट इंडीज़ को काफ़ी आसानी से लास्ट मैच हराया है, तो चेंजेस की उम्मीद मुझे यहाँ से भी नहीं है। बॉलिंग सेक्शन फटाफट कवर करूँ तो ये जो आपको पांच बॉलर्स यहाँ पे दिख रही है, टाउ, Fran Jonas, Eden Carson, Rosemary Mair और फिफ्थ बॉलर Amelia Kerr, ये पांच ही बॉलर्स ज़्यादातर यूज़ होते हैं। कभी जब ही है एक आध ओवर ब्रूक हैलिडे को मिलता है और सोफी डिवाइन को कभी लगता है कि मुझे एक आध ओवर करना चाहिए तो ये एक विकल्प है। और लास्ट मैच में सूजी बैट्स ने भी एक ओवर कर दिया final match के अंदर और एक विकेट भी ले गए, ठीक है। बाकी ये पांच रेगुलर बॉलर हैं, ये ज़्यादातर ओवर्स करते हैं। डेथ कौन करेगा? टाउ डेथ में एक पक्का है और इनके अलावा अमेलिया का एक ओवर डेथ में रहेगा। बाकी यहाँ से यार बाकी जो बॉलर्स हैं इनमें से किसी एक का अगर ओवर बचता है तो सेवनटीन से ट्वेंटी के बीच एक आध ओवर वो डाल सकती है, ठीक है। चलिए शुरुआत करेंगे सूजी बैट्स के साथ। 170 मैचेस में 59 विकेट्स, उनतीस का एवरेज, रीसेंट फॉर्म बढ़िया। और लास्ट मैच में भी मैंने टीम में रखा था बैटिंग सेक्शन से, क्यों रखा था? 25-30 रन आसानी से कर रही है, स्ट्राइक रेट से हमें मतलब है नहीं। 25-30 रन अगर आप बना रहे हो तो बैटिंग सेक्शन से आप बढ़िया चॉइस रह जाओगे। प्लस पॉइंट ये है कि डेथ में इनको आखिरी ओवर मिल गया था सेकंड इनिंग्स में और वहाँ एक विकेट ले गए। बाकी बॉलिंग से उम्मीद मत रखना कि बॉलिंग मिलेगी, बहुत रेयर है कि बॉलिंग मिल जाए, ठीक है। जॉर्जिया प्लेवर पंद्रह का एवरेज, तैंतीस रन लास्ट मैच में भी किए, इनका भी टूर्नामेंट अच्छा जा रहा है यार और दोनों ही ओपनर्स ने अच्छा किया है। बाकी आज के मैच में मेरे पास नहीं है। Amelia Kerr जरूर रहेंगी, छब्बीस का एवरेज, नब्बे विकेट है, रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ा, बॉलिंग से हाईएस्ट विकेट टेकर है, बैटिंग जरूर उतनी खास नहीं की है। लास्ट मैच में भी मैंने आपसे वीडियो में बोला था फर्स्ट बॉलिंग में ज़्यादा बेहतर चॉइस होंगी कैप्टन की, और फर्स्ट बॉलिंग नहीं आई थी, फर्स्ट बॉलिंग मैथ्यूज की थी तो मैंने उन्हें कैप्टन किया क्योंकि बॉलिंग से मैं ज़्यादा उम्मीद कर रहा था। उन्होंने मजाक कर दिया भाई, बॉलिंग ही नहीं करने आई, सिर्फ एक ओवर करा, ठीक है। बाकी मैरिजन कप और अमेलिया में आज मजाक होगा नहीं, दोनों चार चार ओवर्स कंप्लीट कर दिए, जिसकी फर्स्ट बॉल है उसे कैप्टन कर सकते हो। सोफी डिवाइन छब्बीस का एवरेज, एक सौ सत्रह विकेट, ऑलराउंडर सेक्शन में जरूर लेके रखिए। बाकी बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद करना मत, बड़ा मैच इसलिए बैटिंग से थोड़ी बेहतर उम्मीद करके चल सकते हो। और आज के मैच में सोफी डिवाइन ही ऐसा बड़ा नाम है जो मैक्सिमम लोग ड्रॉप करेंगे। बॉलिंग से उम्मीद होती नहीं है, करती भी है तो विकेट नहीं मिलता है। और बैटिंग धोखे वाली है, बैटिंग तो क्लियर कट है, धोखे वाली है। जो भी हार्ड हिटर रहते हैं वो ज़्यादातर धोखे वाले प्लेयर ही रहते हैं। बाकी आज के मैच में रखा जा सकता है। ब्रूक हैलिडे ने लास्ट मैच में अच्छी बैटिंग की है, बॉलिंग से ओवर जरूर नहीं मिला लेकिन अठारह रन इन्होंने फिर भी बना दिए थे। आपको रखना रख लो, मेरे पास सिर्फ एक ही एक या दो बैट्समैन के साथ में जाऊंगा। मैडी ग्रीन एक विकल्प जरूर है, बाकी यार बैटिंग अच्छी रही नहीं है और विकेट कीपिंग आपको मिलती नहीं है, तो ये नेगेटिव पॉइंट है। इसके अलावा इसाबेल गेज तेरह का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है यार, बैटिंग ऑर्डर जरूर नीचे लेकिन विकेट कीपिंग से चांसेस रहते हैं। और इनकी इनकी टीम के पास तीन तीन तगड़े स्पिनर हैं, और आपको ये मालूम होना चाहिए कि जिस टीम के पास स्पिनर्स अच्छे होते हैं वहाँ विकेट कीपर के पास डबल ट्रिपल मौका होता है कि आप स्टंपिंग कर दें या तो एज लगे तो आप कैच पकड़ लें। तो कहीं ना कहीं इजाबेल गैज के पास अच्छा मौका रहेगा आज के मैच में, या तो वो विकेट कीपिंग से अच्छा कर देंगी या बैटिंग अगर आ जाती है पंद्रह बीस रन या दस पाँच रन करती है तो बढ़िया विकल्प रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करें टाउ दस का एवरेज 93 विकेट, लास्ट मैच में भी एक ओवर फाइनली कट हो गया। बाकी आज के मैच में भी मैं रखूंगा यार, मैं एक्सपीरियंस प्लेयर को छोड़ता नहीं हूँ, लोग ड्रॉप कर सकते हैं। फ्रैन जोनास मेरे पास फिलहाल के तौर पे नहीं है, रोजमेरी मैरी के साथ मैं जाऊंगा और कार्सन भी मेरे पास है। कार्सन ने भी अच्छा किया यार, इनकी टीम से दो स्पिनर्स ने लगातार अच्छा किया टूर्नामेंट के अंदर, अमलिया और कार्सन। बाकी यहाँ से मुझे नहीं लगता किसी को मौका मिलेगा। अब हम देखें कैप्टन वाइस कैप्टन तो मैरिजन कप और Amelia Kerr दो चॉइसेस है। डिफरेंट अगर आपको जाना है तो पहला विकल्प ट्रायन है और दूसरा वॉलवर्ट, ये दो चॉइसेस डिफरेंट के तौर पर है। अब हम देखें जीएल में फिक्स प्लेयर्स कितनी टीम के अंदर हमें मैक्सिमम प्लेयर्स को रखना चाहिए, तो विकेट कीपिंग से तो रोटेट करो, दो अच्छी चॉइस है, एक तो जाफ्ता ठीक चॉइस रहेगी, बाकी मुझे ज़्यादा उम्मीद इजाबेल गैस से फिर से हो रही है। बैटिंग से उम्मीद नहीं है, बैटिंग से तो भाई किसी भी विकेट कीपर से उम्मीद नहीं है, ग्रीन से कर सकते हो, उनका सीजन अच्छा नहीं रहा है, ठीक है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको रोटेट करना चाहिए जिसकी फर्स्ट बॉलिंग आ जाए। वॉलवर्ट, सूजी बेट्स, यहाँ से मैरिजन कप, Amelia Kerr, एम लावा और कार्सन, ये जो छह प्लेयर्स हैं ये मैक्सिमम टीम में आप रख सकते हो, जो डिसेंट पॉइंट एटलीस्ट दिला देंगे। ट्रम्प प्लेयर्स आज के मैच में कौन से हो सकते हैं, तो पहला नाम है सोफी डिवाइन, मैक्सिमम लोग ड्रॉप करेंगे। मैं देखता हूँ यार कंडीशन क्या फंसती है, अगर मुझे दूसरी टीम का बॉलर एक्स्ट्रा रखना सही लग रहा होगा तो मैं रखूंगा, ठीक है। आया बोंगा खाका, ट्रायन और टहू, ये चार प्लेयर्स थोड़े से डिफरेंट रहेंगे। अब हम देखें बिग फ्लॉप प्लेयर कौन सा बड़ा नाम धोखा दे सकता है जिसको मैक्सिमम लोग ट्राई कर रहे हैं, और अगर आप सेफ जाते हैं तो ये सेक्शन आपके लिए नहीं है, अगर आप डिफरेंट कुछ ना कुछ करते हैं, हल्का बहुत रिस्क लेते हैं तो ही ये सेक्शन आप कवर करें, ठीक है, ये अपनी टीम के अंदर इंप्लीमेंट करें। तो पहला नाम टैजमिन ब्रिट्स है और सेकंड नाम है फ्रैन जोनास। ये दोनों का मुझे लग रहा है आज थोड़े से चांसेस कम रहेंगे। फ्रैन जोनास इनएक्सपीरियंस है, लास्ट मैच में फाइनली आखिरी आखिरी में जाके विकेट इनको मिला। अगर आपने मैच शुरुआत से देखा होगा, शुरू के दस ओवर में तीन ओवर्स इन्होंने डाले तो कोई विकेट नहीं था, लेकिन आखिरी ओवर में सिर्फ इनको विकेट मिला है। और टैजमिन ब्रिट्स आप सब जानते हैं भाई, अटैकिंग प्लेयर, जो भी प्लेयर अटैकिंग शॉट्स खेलता है वो आउट होने के चांसेस भी उतने ही रहते हैं। अब हम देखेंगे स्मॉल लीग की टीम, उसके पहले वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो पे एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों टीम पे फोकस हम करेंगे। उसके पहले अगर टेलीग्राम पे आप ज्वाइन नहीं हुए तो ये टेलीग्राम पे आ जाना, फाइनल टीम अपडेट के साथ आपको यहीं पे मिलेगी। लास्ट सेमीफाइनल भी अगर आप देखें, इस मैच के अंदर भी मैंने राम हैरा को एकदम डिफरेंट ट्राई किया था, किसी ने दूर दूर तक नहीं लिया और इनफैक्ट टीम भी काफ़ी बेहतर जा रही थी, लेकिन डिवाइन की थोड़ी और परफॉर्मेंस चाहिए थी, डिवाइन ने कुछ किया नहीं। इसके अलावा जो कैप्टन वाइस कैप्टन उन्होंने रिवर्स किए थे कंडीशन के अकॉर्डिंग, वो लास्ट मैच में काम नहीं कर पाए। मैंने शुरुआत में ही आपको बता दिया क्योंकि मैथ्यूज़ ने मजाक कर दिया। मैथ्यूज़ से मुझे बॉलिंग से ही ज़्यादा उम्मीद थी, क्योंकि फर्स्ट बॉल में आप देखते हैं ज़्यादातर मैथ्यूज़ डेथ में दो ओवर्स डालती है, दो दो नहीं तो ज़्यादातर अपने लास्ट ओवर तो कंप्लीट करती हैं, लेकिन भाई उन्होंने बॉलिंग ही नहीं की और बैटिंग से फिर बैटिंग से तो खैर मुझे ज़्यादा उम्मीद थी नहीं, और अमलिया हमेशा की तरह एक दो विकेट फिर ले गई। तो लास्ट मैच कुछ पॉइंट से ही रहा है। बाकी आज के मैच में भी कंडीशन के अकॉर्डिंग जो फाइनल टीम होगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। लास्ट मैच देखो Myfab11 के अंदर खेला हुआ था, और सेमीफाइनल नंबर वन भी मैं आपको बता देता हूँ, उस मैच के अंदर हमने तगड़ी विनिंग्स की थी। क्यों की थी? क्योंकि उस मैच में अगर आप देखें तो मैरिजान का आपको कैप्टन किया था, एम लावा को लोगों ने ड्रॉप किया था, कुछ लोग वॉलवर्ट को भी ड्रॉप करके आए थे, तो उस मैच के अंदर हमने बढ़िया विनिंग्स की थी। अब आज के मैच में भी अच्छी विनिंग्स करेंगे, लेकिन जो टीम है फाइनल वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। एक बार फिर से सेवन प्लस फोर और टेन प्लस वन दोनों में मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा और दोनों में मेरा इन्वेस्टमेंट फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होने वाला है। तो अगर आप इस स्ट्रेटजी के साथ खेलना चाहते हैं तो बेहतर रहेगा, क्योंकि ज़्यादातर हम women matches में देखते हैं कई बार टेन प्लस वन में हम अच्छा कर रहे हैं, कई बार सेवन प्लस फोर में। टेन प्लस वन खेलना है Myfab11 पे खेल सकते हो, सेवन प्लस फोर खेलना है तो कुबेरा पे आप खेल सकते हो। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दोनों जगह मिल जाएगा। बाकी टीम पे हम थोड़ा फोकस ज़्यादा कर लेते हैं और शुरुआत करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो विकेट कीपिंग में मेरे पास फिलहाल ईजाबेल गैज है। और क्या विकल्प है, ग्रीन को रख तो सकते हो यार, लेकिन पता चला भाई ग्रीन की बैटिंग आई, दस रन कर पाई, और अगर आपने किसी विकेट कीपर इन दोनों में से किसी को लिया जो कि विकेट कीपिंग एक्चुअल में करते हैं, वो एक स्टंपिंग करके एक कैच पकड़ लिया उसने, बीस पच्चीस पॉइंट उसके आसानी से हो गए। तो ग्रीन के साथ यार फॉर्म अगर अच्छा होता तो मैं ग्रीन को डेफिनेटली रखता। बैटिंग आने के चांसेस तो रहेंगे, चेसिंग में हो सकता है बैटिंग ना आए, फर्स्ट बैट आए अगर आपको लग रहा है ठीक तो आप रख सकते हो। मैं इजाबेल गैज को रख रहा हूँ। बैटिंग ऑर्डर में भी सिर्फ ये वन डाउन का फ़र्क है, मतलब ये शायद फोर डाउन आती है और इजाबेल गैज फाइव डाउन आएंगी, तो सिर्फ एक बैटिंग ऑर्डर का फ़र्क है। विकेट कीपिंग गैज ही करेंगे और इनकी टीम के पास स्पिनर्स खतरनाक है, तो मैं जा रहा हूँ गैज के साथ। जाफ्ता को रखना है जाफ्ता को रख लो। बाकी मुझे ग्रीन यार ग्रीन अच्छी बैट्समैन है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर पीछे और विकेट कीपिंग नहीं है। लोग क्यों ट्राई कर रहे हैं वो मुझे पता नहीं भाई, लोग क्यों ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि लोग पॉइंट्स का डिफरेंस देख रहे हैं कि ग्रीन के थोड़े ज़्यादा पॉइंट्स है, ठीक है। बैटिंग सेक्शन से हमारे पास वॉलवर्ट है और सूजी बैट्स है, और क्या विकल्प है, टैचुरल ब्रेड से एक विकल्प है, सीजन इनका भी अच्छा रहा है, अगर आप रखना चाहें तो रख सकते हो। मैं नहीं रख रहा हूँ क्योंकि सामने वाली टीम के पास शुरुआत में स्ट्राइक बॉलर है। एन के बॉश के साथ भी मैं नहीं जा पाऊंगा, ब्रूक हैलिडे भी मेरे पास नहीं है, जॉर्जिया प्लिमर भी नहीं है, ठीक है। मैं बड़े बैट्समैन और एक्सपीरियंस प्लेयर के साथ ही जाता हूँ, खासकर बड़े मैचेस में। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो हमारे पास मैरिजान कप है, Amelia Kerr है, ट्रायन है और डिवाइन है, ठीक है। ट्रायन और डिवाइन को काफ़ी कम लोग ट्राई कर रहे हैं, इनकी प्लेस पे लोग एक्स्ट्रा बैट्समैन को रख रहे हैं, अगर आपको रखना है तो रख लो। बाकी एंडी क्लर्क फर्स्ट बॉल आती है तो एक विकल्प जरूर रहेंगी, सोनालोस भी एक विकल्प तो है, लेकिन दो ओवर से और बैटिंग ऑर्डर बहुत पीछे है तो मैं ट्राई नहीं करना चाह रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन से हम बात करें तो एम लावा, कार्सन, टाउ, रोजमेरी मेयर, ये चार बॉलर्स को फिलहाल मैंने लिया है। टाउ को थोड़े कम लोग रख रहे हैं, लेकिन यार बोल्ड करती है सीधा, और बोल्ड में आप समझ रहे हैं कितने पॉइंट्स, मतलब पच्चीस तो वो और थर्टी थ्री वो पॉइंट्स। और बैटिंग भी ठीक ठाक है अगर बैटिंग आ जाती है। लास्ट मैच में भी दो तीन रन पे नॉट आउट, छः रन किए थे शायद, आउट हो गई थी, ठीक है। एक विकल्प यहाँ से खाका रहेंगी अगर इनकी फर्स्ट बॉल आती है, और फ्रेंच जोनास एक विकल्प छूट रहा है, लेकिन यार एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए मैंने लास्ट मैच में भी नहीं रखा था और आज भी नहीं रख रहा हूँ। इनकी प्लेस पे मैंने राम एरक को रखा था, राम एरक ने फिर भी थोड़ा बेहतर कर दिया था, ठीक है।
चलिए कैप्टन अमेलिया को फिलहाल किया है, वाइस कैप्टन मैरिसन कप को, कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल रिवर्स किया जा सकता है। फर्स्ट बॉलिंग अगर साउथ अफ्रीका वुमेन की है तो फिर आप मैरिसन कप को कैप्टन कर सकते हो। बाकी अमलिया ने बॉलिंग बहुत ही तगड़ी की है लगातार सीजन में, तो मतलब आप समझ सकते हो कि अब तो अमेलिया को कोई वाइस कैप्टन भी नहीं, सभी लोग कैप्टन ही लेके आएंगे। तो अगर आप मैरिसन कप को कैप्टन कर रहे हो तो ऑलरेडी आपने थोड़ा बहुत रिस्क ले लिया है, और यही रिस्क मैंने लास्ट मैच में लिया था क्योंकि मैथ्यूज़ की फर्स्ट बॉलिंग की और मजाक किया तो भाई हमें उसका नुकसान सहना पड़ा, ठीक है। फर्स्ट बॉलिंग में आप पिछले सारे मैचेस उठा लो, मैथ्यूज़ ने हर मैच के अंदर चार ओवर्स किए हैं। चलो चार नहीं है, एटलीस्ट आप तीन कर सकते थे, और अगर आप थोड़े से और कम रन पे सामने वाली टीम को रोकते तो आठ दस रन का मार्जिन रहा है, आप मैच भी जीत सकते थे। आपने बेमतलब आलिया अली इनको लास्ट का ओवर दिया, अगर आपने मैच देखा होगा तो आपको समझ आया होगा, और वही मार्जिन था जिससे वेस्ट इंडीज़ लास्ट मैच हार गई, ठीक है। तो फिलहाल कुछ इस तरीके की टीम कॉम्बिनेशन मेरा है। फाइनल जो अपडेट के साथ टीम रहेगी वो आपको इस टेलीग्राम पर मैं शेयर करूंगा, तो ज्वाइन कर लो। वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट मैच के वीडियो में। Thank you and thank you so much.